हेलो, नमस्ते, प्रणाम, सत श्री अकाल, आदाब, कैसे हैं आप सब? I hope सब हैप्पी होंगे, हेल्दी होंगे एंड ऑफ कोर्स स्माइलिंग होंगे। Welcome to Divine Guidance channel. मैं फिर आ गई हूँ आप सबके साथ प्यारा प्यारा टॉपिक लेके। तो चलिए सुनते हैं क्या है आज का टॉपिक। आज का टॉपिक है, अक्सर बहुत सारे लोगों को नंबर्स फॉलो करते हैं और उनको पता नहीं होता नंबर्स का क्या मीनिंग है और ये क्या दे जाते हैं। मैं आप लोगों को बताऊं, हर एक चीज़ जो इस दुनिया में है उस सब चीज़ की एक वाइब्रेशन होती है, एक कंपन होती है जो हमें फॉलो करती है, और वो जो फॉलो करती है उसको हम सही तरीके से अगर हम उसको अटेंशन दें तो जैसे कहते हैं ना, पानी अगर पौधा है तो हम पानी डालेंगे तो पौधा बड़ा होता है, तो वैसे ही अगर कोई चीज़ फॉलो कर रही है तो अगर आप उसको अटेंशन देंगे तो it will grow. तो चलिए सुनते हैं क्या है इसका डीपर मीनिंग। तो आज मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी number 5, what does it represent और ये क्यों हमें नंबर ये फॉलो करता है और इसका क्या है डीपर मीनिंग। नंबर 5 रिप्रेजेंट करता है 5 एलिमेंट्स ऑफ लाइफ। जैसे 5 एलिमेंट्स ऑफ लाइफ है spirit, fire, water, air and earth. तो ये ये जो चीजें हैं ये 5 हमारे सेंसेस के साथ अटैच्ड है। 5 हमारे सेंसेस आप सबको पता है क्या होते हैं। तो ये सेंसेस हमारे जो होते हैं वो हमें एक अवेयरनेस देते हैं। जैसे आप सांसें ले रहे हैं, जीवन आपका चल रहा है, तो ये जो 5 एलिमेंट्स है जब ये ये 5 नंबर्स में बदल जाते हैं तो 5 नंबर आपको जब फॉलो करता है उसका डीपर मीनिंग ये होता है कि भगवान आपको संदेश देना चाह रहे हैं कि हर जगह ना आप जब ये नंबर देखें तो आप चौकन्ने हो जाओ, बी अवेयर, आपके थॉट प्रोसेस को देखिए क्या चल रहा है उस टाइम पे, और अगर ये आपको कुछ गुडनेस दे रहा है तो आपको इन रिटर्न देना है। यूनिवर्सल लॉ है, जितना आप देंगे उतना ट्रिपल पता नहीं कितना मल्टीप्लाई होके आएगा। तो giving in itself is receiving, जैसे मैंने पहले भी कहा था। तो number 5 represents your own energy. हमारे जो 5 एलिमेंट्स जैसे मैंने समझाया है, आप मेरे प्रीवियस अगर वीडियोस देखेंगे तो उसमें आपको ये वीडियो ज़रूर मिलेगी जहाँ पे मैंने डीप एक्सप्लेनेशन दिया है। तो उसको जब आप फॉलो करेंगे आपको पता चलेगा कि कितनी सारी चीज़ें हमारे अंदर ही है, हम उसको ढूंढने के लिए बाहर जाते हैं, बाहर ढूंढने की ज़रूरत नहीं है। गिव योर सेल्फ अटेंशन। सबसे पहले पॉज करिए, जब आपको ये नंबर दिखता है ना, सोचिए क्यों आपको ये नंबर दिखा है, क्या ये संदेश लेके आया है नंबर। और रिपीटेटिवली अगर दिख रहा है तो इसी में आपका मैसेज है यूनिवर्स से। 5 दिखता है, डबल फाइव दिखता है, ट्रिपल फाइव दिखता है, 4 बार 5 दिखता है, कंटिन्यूसली 5 रिपीटेशंस दिखते हैं। नंबर्स आपके मोबाइल नंबर में ट्रिपल फाइव होगा, डबल फाइव होगा, तो क्यों है? आपका अकाउंट नंबर भी हो सकता है इसमें आपका ऑटोमेटिकली ऐसा आ गया जो तीन बार फाइव है या चार बार फाइव है, क्यों आया है ये यूनिवर्स से आपको ये नंबर? ये एक प्रोटेक्टिव लेयर के जैसे काम करता है। It's like angel protecting you from every bad thing happening in life. तो लेकिन अगर आप अटेंशन नहीं देंगे, जैसे एक पेरेंट जब बच्चे को अटेंशन नहीं देते तो क्या होता है, वो बच्चा बहुत क्रैंकी हो जाता है, शोर मचाता है और हरकतें करता है कि पेरेंट उसको अटेंशन दे। तो इसीलिए भगवान की तरफ से जब नंबर्स डिस्प्ले होते हैं, चाहे वो आपके फ़ोन पे हो, चाहे कोई बोर्ड्स पे हो, बाहर आप जा रहे हैं कहीं, आप ऐसी ही आप रैंडमली नंबर्स देख लें, किसी के मुंह से आप ट्रिपल फाइव सुन ले, डबल फाइव सुन ले, तो immediately stop, stop and see your mind, what's going on in your mind. और आपके अगर कुछ काम नहीं बने हैं तो उसके पीछे भी अगर ये नंबर दिख रहा है तो आपको उसमें, उसी में रीज़न भी मिलेगा कि क्यों नहीं हुए हैं ये काम, क्या ये डिले है, अभी आपको भगवान रुक, रुकाना चाहते हैं। और अगर आपके कोई काम बन गए हैं उसके बाद भी आपको ये नंबर्स दिख रहे हैं, that means universal message है कि आपके अगर काम बन गए हैं तो you have to give something to the poor, charity करें, जो जिनके पास कुछ नहीं है ऐसे लोगों की मदद करें, हेल्प, क्योंकि यूनिवर्स अगर आपकी हेल्प कर रहा है तो इन रिटर्न आपको भी करना है, राइट। अगर आप नहीं करेंगे और ये नंबर्स के ऊपर अपना ध्यान नहीं देंगे तो ये गुड लक चार्म आपको छोड़ के चला जाएगा। तो please give attention to the numbers you are seeing, whatever number it is, one दिख रहा है, टू दिख रहा है, थ्री दिख रहा है, फाइव दिख रहा है, फोर दिख रहा है, वट एवर नंबर। लेकिन today I am disclosing you the number five. Number five has a very deep emotional attachment. जो लोग बहुत इमोशनल होते हैं, बहुत ज़्यादा इनस्टेबल होते हैं और उनका माइंड वेवरिंग बहुत होता है, तो उनको रिपीटेडली ये number 5 दिखता है। ये number 5 इसलिए दिखता है क्योंकि यूनिवर्सल मैसेज होता है कि अपने अंदर की डीप जो इमोशनल रूट्स है उस पर काम करिए, उस पर इस तरीके से काम करिए कि इमोशनल मत होइए, थोड़ा सा भगवान के साथ अटैचमेंट रख के सोचिए, हैव फेथ, क्योंकि इमोशंस क्या करते हैं, फियर डेवलप करते हैं। तो फियर जब डेवलप हो जाता है तो और ये नंबर्स दिखते हैं ना, तो वो नंबर्स आपको कन्वे कर रहे होते हैं कि प्लीज हैव सम फेथ, मेरे पे भरोसा रखो। भगवान बार बार आपको संदेह देते हैं, भरोसा रखो, अपने हर चीज के ऊपर एक भरोसे का लेयर डालो ताकि वो भरोसा बहुत आपके डीप रूट में काम करे। तो प्लीज do follow it, ताकि मैं आपको और आगे बताऊंगी क्या ये नंबर्स आपको इम्पैक्ट दे जाते हैं। तो करिए फॉलो। जब तक के लिए बहुत खुश रहिए और बहुत सारा प्यार। लव you all. नमस्ते, प्रणाम।